जैन दोस्तों, वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल, मैं हूँ संचिस सकसेना भाई आज, आज ना हमने रिसेंटली एक गाड़ी पर्चेस करी है इगनिस, तो ये इगनिस का जेटा वेरियंट है जो गाड़ी हमने यहाँ पर पर्चेस करी है आपको ना भाई, मैं इसकी ना एक चीज बताता हूँ ये गाड़ी है, टोटल जो हमें पड़ी है, विद ऐसेसरी तकरीबन तकरीबन 6,70,000 की तो आज की इस वीडियो में हम लोग ये समझेंगे कि भाई, 2023 आज 2023 यहाँ पर आगया है, वही 2023 के अंदर, क्या ये गाड़ी लेना वर्थिट है क्योंकि आप देखो, हमारे यहाँ पर इस मार्किट के अंदर बहुत सारी गाड़ियां है वही हैजबेक का मार्किट भरा बड़ा है, लेकिन ना, सबसे बड़ी बात आती है इस लोगो की भाई ये लोगो है एक सबसे बड़ा ट्रस्ट का फेक्टर तो आज ना, मतलब इस वीडियो के अंदर हम ये समझने वाले हैं जेटा वेरियंट के अंदर क्या-क्या फीचर्स आ रहे हैं, ये गाड़ी चलने में कैसी है और क्या ये वाकई में एक वर्थिट है आपको मैं एक चीज बताता हूँ, ये जो इंजन आता है ना गाड़ी का 1200cc का इसका इंजन है 1200cc के इंदर सबसे पहली बाद देखने वाली बाद ये है कि चार सिलेंडर हमें गाड़ी मिल रही है 82 PS की पावर मिल रही है और 113 N का टॉर्क मिल रहा है बही चार सिलेंडर ना एक इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है जो इसको आगे बना रहा है ठीक आपको यहाँ पे गाड़ीयों की चावी अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पे हमें दो चावीयां मिली है तो प्राइमरी और सेकेंडरी की ये देख सकते हैं आप सेंटरल लॉकिंग के साथ आ रही है सुझुगी के बेच के साथ यह यहाँ पे प्राइमरी की जो मैंने बनाई है यह मैंने इसे असन एससरी में लिया है तो यह कुछ ऐसा कवर मैंने परचेस कर रहा है तो लॉक अनलॉक के साथ आ रही यह गाड़ी है अब यहाँ पे न हम front में बात करते हैं यह जो part है न हमारा front का यह यहाँ पे chrome grill के साथ आ रहा है प्लस आप यहाँ पे देख सकते हैं यह यहाँ पे elements आ रहे हैं विस Suzuki beige और यह जेटा variant के अंदर भी न halogen bulb हमें देखने के मिल रहे हैं low beam, high beam के setup के साथ कुछ इस तरीके से यहाँ पे fog lamp पा रहा है fog lamp के साथ न एक आप यह देखिए वई gray color की car है लेकिन यहाँ पे front में जो skid plate है यह यहाँ पे silver color की है तो यह कुछ ऐसी skid plate हमें देखने को मिलेगी side में अगर मैं बात करू न सबसे पहले यह यहाँ पे 15 इंच के हमें यह यहाँ पे alloy wheel देखने को मिल रही है with bridge stone के tire तो एक इसमें यह plus point है plus front में हमें disc brake मिल रहा है rear में हमें drum brake मिल रहा है plus side में आप यह देखिए यह bonnet का essence तो यह एक designing element है आप यह देख सकते हो है यहाँ पे तो भाई look को एक number enhance कर रहा है होने के बाद एक नजर डालो wheel arch पे तो यह wheel arch जा रही है mat finishing की कुछ इस तरीके से running board से पीछे तक तो फायदा इस से क्या हो रहा है जो miscellaneous scratches होते हैं वो इसमें avoid हो रहे हैं यह बाट हुआ यहाँ पे आप देखिए यह ORVM आ रहा है साइटन indicator के साथ में allow मतलब नहीं हो पारे तो mat finishing का एक सबसे बड़ा फायदा यह है दूसरा फायदा जो मैंने यहाँ पे accessory ली है एक second accessory यह है rain visor तो यह rain visor हमें बढ़ा है इस से फायदा क्या हो रहा है ना भाई गर्मिया हो रही है या फिर आप मान के चलो इस टाइब के होगी smoking की आपको habit है या बारिश हो रही है ना तो यहाँ से भाई easily पानी अंदर नहीं आएगा तो यह part एक हुआ plus इसका roof rail भाई यह integrated roof rail आती है यह देखो it's a part of the body इससे होगा गया कुछ ऐसी state है जहाँ पे luggage carrier legal है तो वो accessory में आप यहाँ पे ले सकते हो plus 50 kg तक का यह यहाँ पे weight उठा सकती है इसके साथ में side element में आप यह देखो body color door handle है लेकिन यह यहाँ पे request sensor मिल रहा है हमें keyless entry के लिए तो यह part हुआ इसके साथ में B pillar जो हमारा आ रहा है यह mat finishing में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है plus यह कुछ C pillar एकदम सीधा slant यह design element आ रहा है यह जो wheel base है 2435 mm का है आप देख रहे हो 2435 mm का wheel base है बहुत ही ultimate यह part हुआ यह आप देखे वही यह यहाँ पे rear spoiler आ रहा है कुछ इस तरीके से एंटी ना हमें देखने को मिल रहा है rear में आते हैं तो rear में यहाँ पे हमें rear dimister देखने को मिल रहा है plus high mounted LED stop lamp यह rear wiper हो गया plus split tail lamps हमें देखने को मिल रहा है कुछ इस तरीके से यह Suzuki का wedge और Ignis का wedge plus आप देखे वही rear में parking sensor चार parking sensor हमें देखने को मिल रहा है rear में हमें skid plate जो आ रही है यह देखो एकनम look न एक ultimate बना रहे हैं यह देखे भई तो यह कुछ हुआ यहाँ से अभी same मैं आपको न अंदर गाड़ी पे लेके चलता हूँ तो भई यह है गाड़ी का interior यह कुछ भई इस तरीके से आप grab handle देखो यार मतलब एक गाड़ी ना यह literally amazing गार है चार speaker यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं जिसमें 2 tweeter add-on है तो total हमें यहाँ पे जो speakers मिल रहे हैं set हमें वो यहाँ पे 6 speakers का हमें set मिल रहे हैं जिसमें 4 speaker हैं दो tweeter हैं, एक tweeter यहाँ है एक tweeter वहाँ पे आप देख सकते हो plus यह कुछ इस तरीके से dual tone का हमें interior देखने को मिलेगा यहीं पे आप देखो यह कुछ steering पे ऐसे controls आ रहे हैं plus यह आप यहाँ पे देख सकते हो, ORVM की adjustment यहाँ पे lock, unlock, auto, down and auto up के साथ तो यह मैं गाड़ी को पहले start करता हूँ देख सकते हो यह auto down भी है तो auto down हमें यहाँ पे power window कुछ देखने को मिल रही है ऐसे engine start stop हमें देखने को मिल रहा है plus यह यहाँ पे मैं D.I.S. theme को कम जादा इसकी brightness कर सकता हूँ control कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से plus यह गाड़ी अभी start है देख रहे हो आप blue color तो यह भई मारूती के ना नेक्सा के अंदर यह मैंने bellino में भी देखा है तो यह जैसे down होगा इसका मतलब है अब engine भाई ठंडा मतलब गरम हो गया है अब आप इसको गाड़ी को carefully चला सकते हूँ यह कुछ इस तरीके से हमें signal मिल रहा है plus चार control हमें देखने को मिल रहे है blower की speed के AC rear dimister on off का recirculation on off का AC का 12 volt का charging का point आ रहा है यहाँ पे USB charging हमें देखने को मिल रहा है प्लस यह अच्छा एक एंपल आमाउंट है cavity दो यहाँ पे cup holder five speed transmission यह handbrake कुछ इस तरीके से यह हमें infotainment आ रहे है android auto apple car play के साथ में यह भाई dashboard है globe box आप देख सकते हूँ दो यहाँ पे split है एक जगा उपर है एक जगा नीचे है तो यहाँ पे आप यह देख सकते है कुछ इस तरीके से गाड़ी है fabric seats आ रही है यह factory fitted है वही fabric seats है गाड़ी के अंदर अब मैं आपको ना एक बार second row दिखाता हूँ यह आ गए second row में तो भाई यह second row हमें ऐसे देखने को मिल रही है 60-40 split seat के साथ में यह गाड़ी हमें देखने को मिल रही है plus यह कुछ हुआ rear का पार्ट आप देख सकते हो तो अच्छी बात है यह जो headrest है यह adjustable headrest है चारो की चारो windows पे plus यह देखिए boot यह है भाई कुछ इस तरीके से हमें boot मिलेगा partial tray के साथ में यह यहाँ पे मैंने accessory में यह mat को भी purchase करा है तो यह चीज मैंने लगवाई यह plus गाड़ी का जो boot space आता है 260 liter है आप देख सकते हो कितना अच्छा एक ample amount का यहाँ पे space है अब एक बार चलते हैं गाड़ी को चला के देखते हैं कि चलने में यह गाड़ी कैसी है यह देखो यह गाड़ी start है 1200 cc का engine है 82 ps की power है 113 newton का torque है लेकिन भाई देखने वाली बात है यह गाड़ी 1200 cc में 4 cylinder engine है यह देख रहे हो कोई vibration ही नहीं है अवाज सुनो कुछ नहीं भाई बिलकुल silent है engine का यह rpm देखो यह न यहाँ कोई fluctuation नहीं दिखेगी यह देखिए तो यह यहाँ पर जो settings आ रही है मैं info पर गया driving time दिखा रहा है मेरे को fuel economy दिखा रहा है और currently यह 13.7 की mileage देखा रही है ठीक है अभी मैंने ज़्यादा नहीं चलाया अभी यह तो शुरुवात है तो ज़्यादा चलाया नहीं है range, average speed यह सब दिखा रही है ठीक है तो मैंने इसे कुछ ऐसे किया और यह plus minus करके न मैं इसका brightness D.I.S. की कम ज़्यादा कर सकता हूँ कुछ इस तरहीं है तो भाई engine आप देख सकते हैं blue light चली गई है hand break down करता हूँ गाड़ी को चलाते हैं एक बार देखते हैं किस तरीके से गाड़ी चलने में NVH अभी तक तो बिल्कुल नहीं है 0 NVH है यह देखो गाड़ी लॉक हो गई अच्छा मैं देखो एक चीज आपको और बताता हूँ नई गाड़ी ली है तो आपने सुना होगा कि नई गाड़ी को ज़्यादा तेज नहीं चलाना होता first service तक उसे allow करो मतलब कि continuous आराम से चलाओ 50-60 से नीचे चलाओ तो देखो ये बाते ना पहले हुआ करती थी ठीक है जब तक मतलब टेक्नलोजी पुरानी थी तक ये बात हुआ करती थी बट आज के टाइम में ऐसा नहीं है लेकिन आप पाता है क्या है भाई आपका hard and money है आपने जो गाड़ी ली है 6 लग 70,000 कम तो नहीं होते न उससे फाइदा क्या होगा एक तो ना गाड़ी वे लोड भी नहीं होगा और गाड़ी को न अगर देखो आपको long term use करना है तो अच्छा reliable option ये गाड़ी बन सकती है आने वाले जब time इसका आएगा 5-6 साल ना तब गाड़ी इतना खर्चा नहीं मंगेगी ठीक तो बैटर है कि इसे ढंक से चलाओ तो भाई ये देखो अभी आपने देखा होगा वीडियो में न दो तीन स्पीड ब्रेकर चले गए हैं ठीक है यार गाड़ी के suspension अगर मैं बात करूँ तो ठीक है उस हिसाब से segment के हिसाब से और ये देखो भाई इसका आवाज जैसी जो 2000 से तक आरपिम पर आती है न वो जो एक थम पार है न स्पोर्टी सी sound आ रही है इसमें literally एक बहुत अच्छा option है तो ये है कुछ भाई गाड़ी चलने में गाड़ी का मैंने अभी AC on कर रहा है AC on करके गाड़ी चला रहा हूँ हाला कि सर्दिया है बट स्टिल AC इसका अच्छा effective है अच्छी बात है भाई मेरे को ना vibration यहाँ feel नहीं हो रही है कोई भी यहाँ पर vibration नहीं आ रही है और ये देखो tight spot पे traffic की condition है या कुछ भी आप कैसे भी चला रहे हो ना आपको मैं इसका turning radius दिखा हूँ यह देखो कितना सही है देख रहे हो भाई literally यह गाड़ी देखो congested road पे अगर traffic है कुछ है ना easily यह गाड़ी मुड सकती है अच्छी बात है अगर इस गाड़ी को कोई बंदा purchase कर रहा है कोई youngster है college going student है उसके लिए बहुत बड़ी option है ठीक वेगनार सेग्मेंट के अंदर यह गाड़ी हमें देखने को मिल रही है प्लेस यह जो कार है भाई वेगनार से भी ना अटेंटिवली 30 से 35 जार रुपे सस्ती है यह गाड़ी ठीक है यह इसका सबसे बड़ा point है दूसरा college going student youngster अगर कोई भी है यह इस गाड़ी को definitely ले सकता है क्यों क्योंकि एक तो ना road presence इसकी बहुत अच्छी है एकदम hut के look है और मैंने आपको बता है ना देखो यह वेगनार से compete कर रही है तो अगर एक youngster है यह college going student है ना तो for sure वेगनार के सामने अगर मैं इगनिस रखूंगा ना तो मेरे हिजाब से तो इगनिस ही choice होगी आप लोग comments में बताओ आपका क्या opinion है दूसरी चीज एक अच्छी बात है इस गाड़ी के साथ ना यह Suzuki का बेज आ रहा है भाई यह जो Suzuki का बेज है ना मारूती की जो car है ना literally एक trust worthy है सबसे बड़ा market share हमारे देश में मारूती का है ठीक गाड़ी का resale कोई hamper नहीं होने व मिलेगी साती साथ parts का maintenance का भी कोई दिक्कत नहीं है easily आपको हर जगा इसके touch point मिलेंगे तो मेरा conclusion यही है for sure अगर आप Ignis पे आना चाते हो ना definitely 2023 नए साल के अंदर आप Ignis पे आ सकते हो गाड़ी अच्छी है वेगनार और Ignis में अगर मैं बात करूँ भाई देखो metro cities में अगर आप हो तो तो भाई Ignis पे definitely हो लेकिन अगर tier 2, tier 3 cities में होना तो मेरा personally point यह है कि वहाँ पे resale का थोड़ा बहुत hamper होगा अगर मैं वेगनार और Ignis को आमने सामने रखूँँगा तो वेगनार आपको ज़ अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो वाई इसको सब्स्राइब करो इस वीडियो को लाइक करो शेर करो उन लोगों के साथ में जो लोग अभी नई गड़ी देखना चाहरे हैं नई गड़ी का प्लान है थैंक यू सो मच